मेरे प्रिय दर्शकों, इस ज्योतिष और आध्यात्म के इस GRAHONKAKHEL कार्यक्रम के माध्यम से आप कई वर्षों से जुड़े हुए हैं और आपकी दिली तमन्ना है, पर्सनल इच्छा है कि आप मुझसे पर्सनली मिलकर आप अपनी या अपने परिवार के किसी सदस्य की जन्म कुंडली का विश्लेषण मेरे साथ बैठकर करवा सकें। इसी कड़ी में मैं आप सभी से मिलने आ रहा हूं 26 और 27 जून को दिल्ली में, जहां पर आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। फोन नंबर भी आप नोट कर सकते हैं, zero double one six five four two zero six eight five और six four five double four six two five. अट्ठाईस जून को लखनऊ और 29 जून को मैं रहूंगा कानपुर, उत्तर प्रदेश में। 3 और 4 जुलाई को मैं रहूंगा जोधपुर अपने केंद्र में। 7 जुलाई को हैदराबाद, 8 जुलाई को बैंगलोर और 9 जुलाई को चेन्नई तमिलनाडु में रहूंगा। Zero two nine one five one nine double zero double zero या फिर zero nine three one four seven two eight one six five. और 10 और 11 जुलाई को मुंबई में रहूंगा, जहां zero nine three two four two seven two four four six पे संपर्क करके आप मुझसे पर्सनली मिलने का अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। उसके बाद 16 और 17 जुलाई को पुनः दिल्ली रहूंगा, जहां पर zero double one six five four two zero six eight five पर संपर्क करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। 18 जुलाई नागपुर, यहां के लिए zero nine three seven one zero seven three four eight seven पे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। 19 और 20 जुलाई को जबलपुर मध्य प्रदेश में कई समय के बाद मैं जा रहा हूं, जहां पर संपर्क करने के लिए zero double nine zero seven nine four three nine five two पर आप संपर्क कर सकते हैं। और 25 और 26 जुलाई को कोलकाता, यहां पर संपर्क करने के लिए zero nine eight three one six zero two five one two पर आप कांटेक्ट करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। 27 जुलाई को कटक उड़ीसा और 28 जुलाई को भुवनेश्वर उड़ीसा में मैं मिलूंगा। वहां के लिए आप जोधपुर कार्यालय में संपर्क करिए zero two nine one five one nine double zero double zero. तो आप सभी का इंतजार रहेगा। आप सभी मुझसे पर्सनली मिलकर आप अपने या परिवार के सदस्यों के बारे में पूछ सकते हैं, जान सकते हैं, ताकि हम और आप मिलकर समस्या का समाधान खोज सकें। जन्म कुंडली विश्लेषण। आज मैं जिस शख्स की जन्म कुंडली का विश्लेषण करने जा रहा हूं वो 25 वर्षीय 25 ईयर ओल्ड एक युवक है। इन्होंने कॉमर्स से ग्रेजुएशन की है। इनका प्रश्न यह है कि किस क्षेत्र में सफलता मुझे मिल सकती है। मैंने कोई बेहतर पढ़ाई नहीं की है श्रीमाली जी, तो आपने मुझे कई बार कार्यक्रम से लोगों को कहा है कि जब आप बेहतर पढ़ाई नहीं करते तो बेहतर करियर की अपेक्षा करना मूर्खता होगी।
तो ये तो इन्होंने खुद नहीं कहा है कि मैंने कॉमर्स से पढ़ाई की है, कोई खास पढ़ाई नहीं की है और कैसी सफलता मिलेगी। ये ये भी जानना चाहते हैं कि इनको फ्यूचर में जॉब करना बेटर रहेगा या बिजनेस, क्योंकि मैं जॉब करता हूं तो मुश्किल से तीस चालीस हजार रुपए हद है जो मैं कमा सकता हूं। यदि बिजनेस करूं तो मुझे कौन सा बिजनेस करना चाहिए। और मैंने किसी पंडित जी को अपनी कुंडली दिखाई थी तो उन्होंने देखते ही कुंडली को एक सेकंड में ही फेंक दिया और कहा कि इस कुंडली में तो काल सर्प योग है, तो तुम्हारा कोई भविष्य नहीं है, तुम इस जन्म पत्री को ले और बाहर निकल जाओ, अगले जन्म में आना। ये इन्होंने खुद ने लिख कर दिया है। और ये अपनी कॉलोनी में रहने वाली एक लड़की से प्यार भी करते हैं, लेकिन वो करती है या नहीं करती है ये इन्होंने कभी पूछा नहीं, हाय हेलो ही होती है। और उस लड़की के पिता एक आईएएस ऑफिसर हैं। भविष्य में इनका विवाह कब होगा, कैसा रहेगा, लव मैरिज और इंटरकास्ट, इंटर रिलीजन या अरेंज मैरिज होगी, ऐसे ही चंद तमाम प्रश्न हैं। मुख्य दो प्रश्न हुए, पहला कि इनका करियर कैसा है, दूसरा मैरिज। तो आइए जन्म कुंडली पर निगाह डालते हैं और देखते हैं कि आखिर क्या है इनके ग्रहों का खेल। ये जन्म कुंडली इस वक्त आपके सामने जो तीन नंबर से शुरू होती है, लगन में बृहस्पति विराजमान है, जिसे हम मिथुन लग्न की जन्म कुंडली कहते हैं। मिथुन राशि जो है वह द्विस्वभाव राशि है, हालाँकि इनकी मिथुन राशि नहीं, मिथुन लगन है, तो द्विस्वभाव राशि है। इस लग्न या राशि वाले इंसान थोड़े से कंफ्यूज्ड आम लोगों से ज्यादा रहते हैं, यानी दो तरह के विचार मन में बनते हैं, हमेशा दो घोड़ों पर सवारी करने की कोशिश करते हैं, क्या करें क्या नहीं करें। जो किया लगता है यार मैं वैसा करता तो ज्यादा बेहतर रहता, और जो नहीं करते लगता है कि मुझे ये नहीं कुछ और करना चाहिए। इस प्रकार की कश्मकश भरी स्थिति हमेशा बनी रहती है। यही विचार इन्हें उन्नति में बाधा भी देता है। अब यहां पर लग्नेश बनते हैं बुध, जो कि सिक्स्थ हाउस में होने से इंसान को थोड़ा संघर्ष अधिक करना पड़ता है। देखिए लग्नेश बुध जहां आठ नंबर लिखे हुए हैं, सूर्य के साथ बुध विराजमान है, जिसे हम रोग भाव कहते हैं। अब लग्नेश ही रोग भाव में चले गए। आप डॉक्टर के पास जाएं, डॉक्टर साहब खुद बीमार हैं तो आपका कैसे इलाज करेंगे। आप टीचर के पास गए, टीचर खुद ही अनपढ़ हैं, आपको कैसे पढ़ाएँगे। लेकिन लग्नेश जो कि सुखेश भी है और पराक्रमेश सूर्य के साथ है, तो देखिए पराक्रमेश यानी जहां तीन तीसरा घर है, जहां पांच नंबर लिखे हुए हैं, उसके लॉर्ड बुध जो कि इस कुंडली में सुखेश भी हैं, तीन और छह नंबर के लॉर्ड सूर्य और बुध साथ में हैं, पराक्रम भाव के लॉर्ड, तो बत्तीस वर्ष से भाग्य उदय ऐसे लोगों का होता है। और बाद में व्यापार ही करना चाहिए, और वो भी कोई एजेंसी, ट्रेडिंग, कमीशन, आड़त और ट्रैवलिंग अगर व्यापार में रहेगी तो बेहतर रहेगा। बढ़ते हैं हमारे दूसरे पॉइंट की तरफ। सेवंथ हाउस जो कि व्यापार का भी होता है और स्त्री का भी होता है, और स्त्री यानी पत्नी।
वहाँ पर धन भाव के स्वामी, देखिए जहाँ पर नौ नंबर लिखे हुए हैं, वहाँ पर शनि और चंद्रमा लिख रहे हैं, दिख रहे हैं आपको, और धन भाव जहाँ चार नंबर है उसके लॉर्ड बनते हैं चंद्रमा। तो धन भाव के स्वामी जो कि मन और मस्तिष्क के कारक भी हैं और चंद्रमा बनते हैं, जो कि भाग्य स्थान के स्वामी शनि के साथ विष दोष बना रहे यानी जहर। चार नंबर के स्वामी चंद्रमा ग्यारह नंबर यानी भाग्य स्थान के लॉर्ड शनि, दोनों बैठ गए साथ में। आप सांप को कितना ही बेहतर से बेहतर दूध पिलाइए, बनेगा तो जहर ही। तो वही इनके साथ होता है, जो मन मस्तिष्क में अज्ञात भय देते हैं। हालाँकि आप भाग्यशाली तो ज़रूर हैं, क्योंकि शनि अपनी तीसरी शुभ दृष्टि से भाग्य स्थान को देखते हैं। नौ से लेकर ग्यारह की तरफ़ एक एरो गया है, इससे आपको स्पष्ट हो रहा है कि शनि अपने घर को देख रहे हैं। अतः अभी तो आपको जॉब ही करनी चाहिए बत्तीसवें साल तक, और वैसे भी शनि की साढ़े साथी भी अभी आपको तकरीबन सात साल और रहेगी। और विवाह विष दोष होने के कारण कुंडली मिलान कर तथा अरेंज मैरिज के ही योग हैं। दुखी तो आप ज़रूर होंगे, परंतु सत्य यह है कि आपके लव मैरिज के योग बहुत कमज़ोर हैं, है ही नहीं। और विष दोष तथा पत्नी से सुख के भाव में शुक्र राहु की युति, जहाँ पर दस नंबर लिखा हुआ है वहाँ पर शुक्र राहु, ये पत्नी से सुख का घर होता है कि युति ठीक नहीं है। और योग 24 जुलाई 2017 से आपके विवाह के घटित होते हैं। तो थोड़ा मुश्किल, हालाँकि लगन में टेंथ हाउस और शनि टेंथ हाउस और सेवंथ हाउस में शनि हो तो हम कई बार कहते हैं कि आपके लव मैरिज के योग बनते हैं, लेकिन विष दोष और शुक्र राहु की युति आपको पहली बात तो लव मैरिज करने ही नहीं देगी। जैसे तैसे कई बार लोग कर भी लेते हैं, भाग के बहला फुसला के, तो वो चार महीने भी नहीं टिक पाती और डाइवोर्स हो जाता है। इसलिए मैं ऐसी कोई सलाह नहीं दूँगा। अभी चार दिन रोना ज्यादा बेहतर है जिंदगी भर रोने से। तो बढ़ते हैं हमारे अगले तीसरे पॉइंट की तरफ कि लग्न स्थान में देवताओं के गुरु बृहस्पति विराजमान है और सप्तम भाव में चंद्रमा विराजमान है। इस प्रकार बना गज केसरी योग। इस योग से भी आप सफल व्यापारी बनेंगे। बृहस्पति चंद्रमा को देख रहे हैं, चंद्रमा बृहस्पति को देख रहे हैं। जब भी गुरु चंद्रमा साथ में हो या फिर गुरु से चौथे चंद्रमा हो, गुरु से सातवें चंद्रमा हो, गुरु से दसवें चंद्रमा हो, तो बनता है गज केसरी योग। गज का मतलब हाथी, केसरी का मतलब है सोना। यानी आपके पास गाड़ी, मकान, सुख सुविधाएँ सब रहेगी, ये सब कुछ व्यापार से ही आपको मिलेगा, लेकिन अभी इंतजार करना होगा। बढ़ते हमारे चौथे पॉइंट की तरफ कि जन्म कुंडली में योग कारक ग्रह शुक्र, वो भी वर्गोत्तम है। जब हमने इनकी नवमांश कुंडली देखी तो पता चला कि शुक्र जो मकर राशि में, वहाँ पर भी मकर राशि में ही है, यानी शनि की राशि में, और double zero point one nine degree के शनि के ही मकर नवमांश में, मकर राशि में ही विराजित शुक्र श्रेष्ठ फल देता है। परंतु शुक्र शिक्षा भाव के स्वामी होकर, देखिए जहाँ सात नंबर लिखे हुए हैं उसके लॉर्ड होकर अष्टम भाव मृत्यु स्थान में है, अतः इंसान शिक्षा जो है वो सामान्य ही कर पाते हैं। माता पिता तो चाहते हैं हमारा बच्चा ऑफिसर बने, अपना पेट काट कर बच्चों को पढ़ाई लिखाई करवाते हैं, लेकिन हम बच्चे ही पढ़ाई नहीं ढंग से कर पाते हैं। पता नहीं कौन सी दुनिया में रहते हैं, कितना भी बेहतर आपका करियर बन रहा हो, लेकिन पढ़ाई तो साथ में करनी चाहिए। शुक्र द्वादश भाव के भी स्वामी है, जहाँ दो नंबर लिखे उसके भी लॉर्ड बनते हैं। तो आपके लिए महाराष्ट्र या साउथ ठीक रहेगा और जन्म स्थान से दूर ही आपका भाग्य उदय होगा। अभी आप ट्रैवलिंग की, सेल्स, परचेज, मार्केटिंग की जॉब करिए और ये मत सोचिए कि आपने कॉमर्स किए तो बेहतर भविष्य नहीं हो सकता, इसमें मैं विश्वास थोड़ा कम करता हूँ। अपनी काबिलियत से आप एक बेहतर इंसान बन सकते हैं। ऐसी काबिलियत पैदा करो कि आपके जो बॉस है वो आपको कभी भी नौकरी से छुट्टी नहीं देंगे, वो आपको अपना राइट हैंड बना के रख सकते हैं। ऐसी काबिलियत अपने अंदर पैदा करनी होगी। बढ़ते हैं हमारे अगले पॉइंट की तरफ कि पंडित जी ने जन्मपत्री देखते ही फेंक दी कि भाई तुम्हारी कुंडली में तो काल सर्प योग है, सचिन तेंदुलकर की कुंडली में काल सर्प योग है, श्रीमान जवाहरलाल नेहरू की कुंडली में था, तो क्या हो गया, उनका कोई भविष्य बना नहीं क्या? ऐसे हजारों लोग हैं दुनिया में। तो जहाँ तक काल सर्प योग का प्रश्न है तो वो आपकी जन्म कुंडली में नहीं है, क्योंकि देवताओं के गुरु बृहस्पति इस चक्रव्यूह से बाहर है। अब मैं समझाता हूँ कैसे। काल सर्प योग, काल का अर्थ है मृत्यु, सर्प का काम है डसना। तो सांप के अंदर दो चीज है, एक तो मुँह, एक उसकी पूंछ। तो राहु जो है वो ड्रैगन्स हेड है और केतु ड्रैगन्स टेल है। यानी सांप के मुँह से लेकर सांप की पूंछ तक अगर सारे ग्रह आ जाए तो बनता है काल सर्प योग। और ये वक्र गति से जैसा मैंने बताया चलता है। दस नंबर में राहु है, दस से पीछे ही चले गए, दस, नौ, आठ, सात, छह, पाँच और चार। अगर इसी क्रम में सारे ग्रह होते, अब यहाँ पर देखिए बृहस्पति बाहर है इस चक्रव्यूह से, अतः आपको काल सर्प योग नहीं है। जिस पंडित जी ने भी कहा है वो या तो आपने कोई जन्मपत्री दूसरी दी है या फिर उनको अधूरा ज्ञान है। जहाँ तक मुझे लगता है कि अधूरा ज्ञान नहीं हो सकता है, जन्मपत्री ही आपने कोई गलत बना के दी है, आप अपना चेक जरूर करिए। फिर भी आप लोग सब ज्योतिषी लोग भी कार्यक्रम देखते हैं, बहुत सारे लोग ज्योतिष की रुचि रखने वाले लोग देखते हैं। काल सर्प योग मुख्यतः सारे ग्रह राहु से केतु के मध्य आने पर होता है। केतु से राहु के मध्य यदि सारे ग्रह आ जाए तो भी काल सर्प योग जैसा प्रभाव होता है, लेकिन उससे बोलते नहीं है। खैर, तो ये आपको नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं और आपका भविष्य बेहतर है। अब आज की मेरी बातचीत का निष्कर्ष क्या निकलता है कि काल सर्प योग तो नहीं है और लव मैरिज के योग भी नहीं है। अभी सिर्फ और सिर्फ कर्म करो और अपने आप को डिजर्विंग बनाओ। भगवान से मांगो कुछ मत, अपने आप को ऐसा बलशाली और ताकतवर बनाओ कि भगवान खुद आपकी सारी रजा पूरी करे। कुंडली में योग बहुत अच्छे हैं तो जीवन के ज्यादातर सुख आप जरूर प्राप्त कर लेंगे, परंतु आप सिर्फ सोचते रहेंगे, मुंगेरी लाल वाले सपने अगर पकाते रहेंगे तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है। ये साढ़े साती शनि शनि चले जो शर्म, कर्म देने वाली है, शनि शनि चले जो शनिश्चर। तो अब आपको मेहनत भैया दुगनी करनी पड़ेगी, तब जाकर शनि आपको परिणाम देंगे।
कुछ उपाय बताने जा रहा हूं, जिन उपायों का सहारा लेकर आप अपने भविष्य को थोड़ा सा बेहतर जरूर बना सकते हैं। प्रति सोमवार को शिवलिंग पर भांग से अभिषेक करें तो विष दोष और साढ़े साती के प्रभाव में कमी आएगी। शुक्र का मंत्र ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः के 16,000 मंत्र जाप आप खुद करेंगे तो बढ़िया रहेगा। इसको 3 गुना कर ले तो और भी अच्छा रहेगा। विष दोष नाशक कवच गले में धारण करें और 7.25 रत्ती का पन्ना हमेशा के लिए धारण करके रखिए। और किन्नर लोगों की सेवा ज्यादा करिए। किन्नरों को कुछ न कुछ प्रसाद दें, कुछ उनको गिफ्ट दीजिए, कुछ रुपया पैसा देकर उनके लिए बेहतर रहेगा। तो यह था इनकी जन्म कुंडली का विश्लेषण। मेरे प्रिय दर्शकों, इस ज्योतिष और आध्यात्म के इस GRAHONKAKHEL कार्यक्रम के माध्यम से आप कई वर्षों से जुड़े हुए हैं और आपकी दिली तमन्ना है, पर्सनल इच्छा है कि आप मुझसे पर्सनली मिलकर आप अपनी या अपने परिवार के किसी सदस्य की जन्म कुंडली का विश्लेषण मेरे साथ बैठकर करवा सकें। इसी कड़ी में मैं आप सभी से मिलने आ रहा हूं 26 और 27 जून को दिल्ली में, जहां पर आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। फोन नंबर भी आप नोट कर सकते हैं, zero double one six five four two zero six eight five और six four five double four six two five. अट्ठाईस जून को लखनऊ और 29 जून को मैं रहूंगा कानपुर, उत्तर प्रदेश में। 3 और 4 जुलाई को मैं रहूंगा जोधपुर अपने केंद्र में। 7 जुलाई को हैदराबाद, 8 जुलाई को बैंगलोर और 9 जुलाई को चेन्नई तमिलनाडु में रहूंगा। Zero two nine one five one nine double zero double zero या फिर zero nine three one four seven two eight one six five. और 10 और 11 जुलाई को मुंबई में रहूंगा, जहां zero nine three two four two seven two four four six पे संपर्क करके आप मुझसे पर्सनली मिलने का अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। उसके बाद 16 और 17 जुलाई को पुनः दिल्ली रहूंगा, जहां पर zero double one six five four two zero six eight five पर संपर्क करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। 18 जुलाई नागपुर, यहां के लिए zero nine three seven one zero seven three four eight seven पे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। 19 और 20 जुलाई को जबलपुर मध्य प्रदेश में कई समय के बाद मैं जा रहा हूं, जहां पर संपर्क करने के लिए zero double nine zero seven nine four three nine five two पर आप संपर्क कर सकते हैं। और 25 और 26 जुलाई को कोलकाता, यहां पर संपर्क करने के लिए zero nine eight three one six zero two five one two पर आप कांटेक्ट करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। 27 जुलाई को कटक उड़ीसा और 28 जुलाई को भुवनेश्वर उड़ीसा में मैं मिलूंगा। वहां के लिए आप जोधपुर कार्यालय में संपर्क करिए zero two nine one five one nine double zero double zero. तो आप सभी का इंतजार रहेगा। आप सभी मुझसे पर्सनली मिलकर आप अपने या परिवार के सदस्यों के बारे में पूछ सकते हैं, जान सकते हैं, ताकि हम और आप मिलकर समस्या का समाधान खोज सकें।
मनुष्य के जन्म के साथ उसके भाग्य की रचना हो जाती है, जिसमें उसके जीवन में घटित होने वाली छोटी बड़ी सभी घटनाओं को ईश्वर ने तय कर रखा होता है। आदिकाल से ऋषि मुनियों ने अनुसंधान कर भविष्य के गर्भ में देखने की शक्ति प्राप्त की और इस प्रकार विश्व को मिला ज्योतिष विज्ञान। ज्योतिष विज्ञान जो नौ ग्रह, सत्ताईस नक्षत्र, बारह राशि और कुंडली के बारह भावों पर आधारित होता है। इस आधार पर यह हमें भविष्य के बारे में संपूर्ण जानकारी देता है। गुरुदेव Suresh Shrimali जी से कुंडली बनवाकर और कुंडली का परीक्षण करवाकर कितने ही लोगों ने अपने दामन को खुशियों से भर लिया। गुरुदेव कहते हैं कि ज्योतिष भाग्य नहीं बदल सकता, पर भाग्य को संवारा और सुधारा जा सकता है।
दुख कटे आए जीवन में खुशहाली। जब कृपा करे गुरुदेव Suresh Shrimali.
जन्म कुंडली आपके भविष्य का आईना है। ये बतलाती है।
कब और किस दिशा में होगा आपका भाग्योदय? आपका लकी नंबर, क्या आप मांगलिक हैं? आपका लकी कलर, आपका वाहन सुख, आपके लिए भाग्यशाली रत्न, आपके भाग्योदय कारक इष्ट देव, आपके जीवन की घटनाओं और दुर्घटनाओं की जानकारी, आपके विवाह योग या फिर कैसा होगा आपका दाम्पत्य जीवन, आपके स्वयं के मकान का सपना कब होगा साकार, यदि आप विद्यार्थी हैं तो कौन सा विषय चुनें, कौन सी राशि आपकी मित्र राशि है, किस राशि से आपको हानि हो सकती है, आपको कैसा रोजगार या व्यापार अधिक फलेगा, क्या आपकी कुंडली में कोई दोष है या फिर आपको राजयोग है।
गुरुदेव श्री Suresh Shrimali जी के मार्गदर्शन में बनी इस जन्म कुंडली को जल्द ही मंगवाइए और अपने भविष्य को संवारिए, ठीक वैसे ही जैसे बहुत से लोगों ने अपना जीवन संवारा।
सुख समृद्धि ऐश्वर्य चले आए आपके द्वार। हर व्यक्ति के मन में सदैव यही इच्छा रहती है कि जैसे भी हो उस पर माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहे। उसके व्यवसायिक स्थल अथवा घर में माँ लक्ष्मी का स्थायी निवास हो। यदि आपके परिवार पर ऋण का बोझ लगातार बढ़ता जा रहा हो, आपके घर में कलेश, लड़ाई झगड़ा एवं तनावपूर्ण स्थितियां बनी रहती हो, व्यवसायिक प्रतिष्ठान में उन्नति न हो पा रही हो, आय की अपेक्षा व्यय अधिक बना रहता हो, रोग ने घर में पैर पसार लिए हो, कुल मिलाकर घर एवं व्यवसायिक प्रतिष्ठान में हानि, परेशानी व चिंताएं बनी रहना, इन सभी समस्याओं का निराकरण है संपूर्ण सुख समृद्धि किट।
यदि आप भी अपने घर एवं व्यवसायिक स्थल में स्थायी सुख संपत्ति, ऐश्वर्य व समृद्धि प्राप्त कर माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो आज ही अपने घर में स्थापित करें प्राण प्रतिष्ठा युक्त अभिमंत्रित संपूर्ण सुख समृद्धि किट। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।
Zero two nine one five one nine double zero double zero nine eight two nine zero two double six two five nine three one four seven two eight one six five.
जन्म KUNDLI VISLESHAN। आज मैं एक माँ के लाडले और वो भी चार साल और दो माह के बेटे की जन्म कुंडली का विश्लेषण करूँगा। इनके बच्चे की जन्म से ही उसकी स्पाइनल कॉर्ड यानी कि रीढ़ की हड्डी में एक बड़ा सा फोड़ा जैसा हो गया था, जो कि चमड़ी के बाहर भी दिखता था। इस समस्या के चलते ही इस बच्चे के जन्म के एक हफ़्ते के अंदर अंदर ही इसका ऑपरेशन करना पड़ा। खैर, ऑपरेशन से अब सब कुछ ठीक है। ये कहती हैं कि मैं अपने बच्चे को सामान्य पढ़ाई ही करवाना चाहती हूँ। ऐसा आपने बहुत कम देखा होगा कि कोई माँ कहे कि मैं अपने बेटे को ज़्यादा पढ़ाना नहीं चाहती हूँ। और मैं खुद बास्केटबॉल की कोच हूँ और मेरे पति टेनिस कोच है। हम दोनों प्लेयर थे पहले, अब हम कोच हैं। और हम पति पत्नी शायद आ, शायद ही किसी वजह से बहुत मतलब किसी वजह से भी हो, लेकिन हम बहुत संतोषी लोग हैं। तो मैं अपने बेटे का भविष्य स्पोर्ट्स में ही बनाना चाहती हूँ। आप कहते हैं कि बच्चों की जन्म कुंडली बचपन में ही दिखानी चाहिए, कोई उपाय हो तो किए जा सकते हैं। इसीलिए मैं पूछ रही हूँ कि मेरे बेटे का भविष्य कैसा रहेगा। तो आइए हम सब देखते हैं कि जन्म कुंडली क्या कहती है और क्या है इनके ग्रह नक्षत्रों का खेल। क्या ये वाकई में कोई अच्छा स्पोर्ट्समैन बन सकता है और हिंदुस्तान का नाम रोशन करेगा और इस माँ के सारे सपने साकार करेगा? और दूसरा, इसकी स्पाइनल कॉर्ड की बचपन में ही सर्जरी हो गई, किस वजह से हुई, आगे तो कोई ऐसी कोई तकलीफ़ नहीं रहेगी। ये दो मुख्य प्रश्न है जिस पर आज हम बात करेंगे। ये जन्म कुंडली इस वक्त आपके सामने है। देखिए, नौ नंबर से शुरू होती है, नौ नंबर में ही लगन में ही राहु विराजमान है, वो भी नीच राशि के। धनु लग्न की कुंडली है। और धनु लगन के बारे में मैं पहले ही कह चुका हूँ कि एक टारगेट होता है। हालाँकि टारगेट इस बच्चे ने नहीं बनाया, इसकी माता पिताजी ने टारगेट बनाया इस बच्चे के लिए। अब देखते हैं क्या ये स्पोर्ट्समैन बनेगा या नहीं, माता माता जी का टारगेट पूरा होगा भी या नहीं होगा। तो धनु लगन वाले वैसे लोग टारगेट बड़ा अच्छा बना लेते हैं और उसे अचीव भी कर लेते हैं। और लग्नेश देवगुरु बृहस्पति फोर्थ हाउस में हंस योग बना रहे हैं। देखिए जहाँ पर बारह नंबर लिखा हुआ वहाँ पर बृहस्पति, बुध और सूर्य तीन ग्रह यहां पर बृहस्पति स्वग्रही हंस योग, बड़ा सुंदर राजयोग, जिससे ये बालक बहुत प्रसिद्धि पा सकता है। वहीं सूर्य बुध का बुधादित्य योग भी शुभ है। हालाँकि बुध नीच राशि के भी हैं और केंद्राधिपति दोष से भी ग्रसित है। ये दोष के बारे में कम ही लोगों ने सुना है, जो समझा देता हूँ मैं।
देखिए 9, 12, 3 और 6 ये चार घर है जो केंद्र के होते हैं। 9 और 12 के दो घर के लॉर्ड बनते हैं बृहस्पति, 3 और 6 के लॉर्ड बनते हैं बुध। तो बृहस्पति भी साथ में, बुध भी साथ में, तो बृहस्पति लग्नेश है, इसलिए उन्हें केंद्राधिपति दोष नहीं लगा। केंद्र के दो अधिपति होकर उन्हें दोष लग जाता है। उस दोष के बारे में डिटेल कभी और बात करेंगे। तो ये केंद्राधिपति दोष कमजोर कर देता है और परंतु लग्नेश नहीं है। वहीं देखिए केंद्र के चारों भावों में ग्रह विराजमान है तो चतुर्सार योग बनता है, जो कि जीवन में श्रेष्ठ करियर की पहचान है। यानी 9, 12, 3 और 6 चारों घर में कोई न कोई ग्रह जरूर है। ये बड़ा सुंदर राजयोग बनता है चतुर्सार योग। बहुत कम लोगों की कुंडली में होता है। अगर ये योग है आपकी कुंडली में तो आप जीवन के सारे सुख प्राप्त कर लेंगे। बढ़ते हमारे दूसरे पॉइंट की तरफ। छठा भाव रोग का होता है और कमर दर्द का भी होता है। छठे भाव के लॉर्ड बनते हैं शुक्र, वो द्वितीय भाव में पाप कर्तरी दोष में ग्रसित है। कैसे? जहाँ पर दो नंबर लिखा हुआ सिक्स हाउस होता है कुंडली का रोग का, वो देखिए दस नंबर विराजमान है शुक्र। तो शुक्र जाए उसके आगे मंगल, पीछे राहु, वो भी नीच राशि के राहु। आप किसी ऐसे घर में रहें जहाँ आसपास गुंडे मवाली रहते हो, तो आप या तो ये सोचेंगे कि हम अपना पड़ोस बदल लें या फिर हम खुद ही इस पड़ोस से निकल जाएँ। तो आप पड़ोस तो कैसे बदलेंगे, उनको तो आप निकाल नहीं सकते हैं, खुद ही जाना पड़ता है। तो ये पाप कर्तरी दोष ये पड़ोस वाले कहीं जाने वाले नहीं है, ये यहीं रहने वाले हैं। तो रोग तो थोड़ा बहुत परेशान आपको जरूर करेगा, लेकिन इसकी काट भी आगे हो रही है कुंडली में, आगे देखते जाइए। तीसरा पॉइंट, वहीं आठवां भाव आयु और मृत्यु क्या भी होता है। पैदा हुआ बच्चा सात दिन में ऑपरेशन, बताइए वो भी रीढ़ की हड्डी का। कोई कहता है ना ये मेरे बिजनेस की रीढ़ की हड्डी है, बड़ी मजबूत हड्डी होती है और ये बहुत महत्वपूर्ण हड्डी होती है। यहाँ देखिए एट्थ हाउस जहाँ चार नंबर लिखे हुए हैं, वहाँ के लॉर्ड चंद्रमा स्वयं की राशि में, लेकिन अष्टम भाव में स्थित होने से बाल्यावस्था में बालारिष्ट जैसे रोग भी होता है। ये तो बालारिष्ट के भी बड़ा योग रोग दे दिया है, लेकिन ये टेंथ हाउस, माफ करेगा एट्थ हाउस में चंद्रमा बड़ा जबरदस्त माना जाता है। ये कॉमन सेंस और आईक्यू बड़ा जबरदस्त देता है इस बालक का, और बहुत बड़ा कलाकार बनने का योग बनता है, क्योंकि चंद्रमा में स्वयं सोलह कलाएँ हैं, तो ये कोई कलाकार से कम बनने वाला नहीं है। और चंद्रमा पर गुरु की पांचवी दृष्टि जैसे देखिए बारह से चार की तरफ एक एरो जा रहा है, देवताओं के गुरु बृहस्पति, तो ये तो आप सामान्य पढ़ाई कराना चाहती हैं, वैसे भी ये दस मिनट बैठेगा तो आधे घंटे की चीज इसको याद हो जाएगी, बड़ा आईक्यू तेज इस बच्चे का। तो आप इसको स्पोर्ट्स के साथ साथ इस करियर में भी डालिए, यानी पढ़ाई भी साथ साथ होती रहेगी तो बड़ा अच्छा रहेगा। इस बालक को जीवन में खूब मान सम्मान और तरक्की मिलेगी इस सुंदर हंस योग और गुरु चंद्रमा के नवम पंचम राजयोग की वजह से। मुझे नहीं लगता है कि दुनिया की कोई ताकत इसको तरक्की करने से रोक सकती है। आगे बढ़ते हैं।
शनि ग्रह जो स्पाइन के रोग देने वाले ग्रह हैं, वही मंगल ऑपरेशन करवाने के कारक ग्रह हैं। अब देखिए कि मंगल तो थर्ड हाउस में है और शनि टेंथ हाउस में है। मंगल तृतीय भाव में विराजमान होकर अपनी आठवीं दृष्टि से शनि को देखते हैं। देखिए 11 से 6 की तरफ एक एरो जा रहा है, यानी ये दृष्टि तो ऑपरेशन का कारण बनते हैं। मैं कई बार कह चुका हूं कि शनि मंगल साथ में हो, दृष्टि संबंध हो, तो या तो आदमी खुद डॉक्टर बन के दूसरों को ऑपरेशन या इलाज करता है या खुद के ऑपरेशन हो जाते हैं। ये योग परेशान तो कर ही रहा है और यही दृष्टि संबंध इससे बहुत ताकत देगा। और थर्ड हाउस में मंगल वैसे भी स्पोर्ट्समैन के लिए बहुत श्रेष्ठ रहता है। जिस स्पोर्ट्स में दिमाग के साथ शरीर के बल की जरूरत पड़ती है, उस कुंडली में अगर मंगल स्ट्रांग नहीं हो, आप मेरे को एक भी खिलाड़ी ऐसा दिखा नहीं सकते, एक भी खिलाड़ी नहीं दिखा सकते हैं, क्योंकि मंगल ताकत देता है। मंगल खुद पराक्रम भाव में, वो भी शनि के घर में, और वापस शनि को देख रहे हैं, और शनि खुद बुध के घर में बुद्धिमान बनाता है, हालाँकि बुध नीच राशि के हैं, और चंद्रमा पर गुरु की दृष्टि, इतना सुंदर योग। आप एक स्पोर्ट्समैन मां हैं और पिताजी आपके पति भी स्पोर्ट्समैन हैं, इस वजह से तो आप जरूर सोच सकती हैं, लेकिन बच्चे की कुंडली में योग भी बड़ा जबरदस्त है, इसलिए आपकी सोच वाकई में पॉजिटिव है। और यह सोच नेगेटिव जरूर है कि हम इसे पढ़ाना नहीं चाहते हैं। आप पढ़ाइए भी साथ में और साथ में इसके स्पोर्ट्स का करियर भी बनाइए, ये अच्छा रहेगा। तो आज की मेरी बातचीत का निष्कर्ष क्या निकलता है कि वर्ष 2022 तक मारकेश बुध की दशा में कोई खास प्रगति इस बच्चे की नहीं होगी। बुध नीच राशि के, जो मैं आपको समझा चुका हूं, केंद्राधिपति दोष, और उसी की दशा चल रही है, तो आपकी किस्मत बहुत अच्छी है कि बचपन में ही खराब दशा निकल रही है, बल्कि अच्छी तो भूल जाइए, खराब ही रहेगी। इनको रीढ़ की हड्डी की समस्या समाप्त हो जाएगी, इसके पश्चात लाभ प्राप्ति संभव रहेगी, क्योंकि उसके बाद 7 साल की तो केतु की दशा, केत छुड़ावे खेत, केतु पढ़ाई को साइड में रखेगा और स्पोर्ट्स में बड़ी ताकत देगा, क्योंकि मंगलवत फल देता है। केतु खुद कोई प्लेनेट नहीं है, मंगलवत फल देने का मतलब है कि मंगल तो वैसे ही स्ट्रांग है, तो केतु 7 साल में, यानी अभी ये बच्चा 3 साल और 10 महीने, चार, माफ करिएगा 4 साल मान लीजिए आप, तो 4 साल और 2 महीने हैं, तो आप 4 ही साल मान के चलिए। 2022 8 साल तकरीबन बाकी है, तो ये 12 साल का हो गया। 12 साल के बाद 7 साल की केतु की दशा 19 साल, 19 साल के बाद 20 साल का गोल्डन पीरियड। तो मुझे लगता है दुनिया की कोई ताकत इस बच्चे को आगे से आगे तरक्की करने से रोक सकती है। स्पोर्ट्स में आप चेस, कैरम, निशानेबाजी, तीरंदाजी, क्रिकेट, टेनिस में प्रयास कर सकते हैं, अथवा दिमागी खेल में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त अवश्य कर लेंगे। मुझे नहीं लगता है कि कोई बहुत बड़ी इस कुंडली में आफत है।
हालाँकि कुछ जो आपने सोचा है कि बेहतर बचपन में ही इस दोष के उपाय कर लिए जाएँ, तो मैं आपको सलाह दूँगा कि छह वर्ष की उम्र शुरू जब हो जाए तब आप मुझसे इस बच्चे के साथ मिलने आइएगा, तब हम इसके उपाय करेंगे। आज जो जरूरी है वो मैं उपाय अभी आपको बता देता हूँ जो आपको इस वक्त जरूर करवाने चाहिए। और आप कोई उपाय कराएँ या नहीं कराएँ, इस बच्चे की तरक्की भगवान ने लिख दी है, मैं और आप मिलकर रोक नहीं सकते हैं। बस इसके खराब जो दोष है उसको जरूर कम कर सकते हैं, अच्छे योगों को बढ़ा जरूर सकते हैं, पर इसकी मंजिल तय है। सबसे पहले उपाय है ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनैश्चराय नमः मंत्र के तेईस हजार मंत्र जाप अवश्य करें। और सबसे बढ़िया रहेगा कि आप सदैव अपने बच्चे को श्री गणेश आराधना के लिए प्रेरित करिए और हनुमान जी और शनिदेव का इससे भक्त बनाइए, तो इसके लिए बेहतर रहेगा। अच्छा होगा कि आप इस बच्चे को सिद्ध बीसा यंत्र में पुखराज, माणिक्य और मूँगा जड़ित एक पेंडल गले में धारण करवा दें, तो इसके लिए और भी बढ़िया हो सकता है। और एक सुरक्षा कवच गले में धारण कराइए ताकि इस बच्चे के समस्याएँ कम से कम आ सके। तो यह था इस बच्चे की जन्म कुंडली का विश्लेषण। अगली बार आप ही में से भेजी गई किसी शख्स की कुंडली का विश्लेषण अवश्य करूँगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।
सभी माता-पिता की इच्छा होती है कि उनकी संतान उच्च शिक्षा प्राप्त कर श्रेष्ठ जीवन यापन करे। अमीर हो या गरीब, हर कोई अपने तरीके से बच्चे को पूर्ण रूप से शिक्षा दिलवाने के लिए कोशिश करते हैं, परंतु मेहनत के साथ-साथ किस्मत का होना भी जरूरी है, क्योंकि हमारा संपूर्ण जीवन नवग्रह एवं बारह राशियों पर आधारित है। शनि ऐसा क्रूर ग्रह है जो बच्चों की शिक्षा प्राप्ति में अकारण बाधा एवं परेशानी पैदा करता है। यदि शनि प्रतिकूल स्थिति में है तो अनेक प्रकार के विलंबन उत्पन्न करता है। आत्मविश्वास में कमी, स्मरण शक्ति की कमी, एकाग्र चित्त की कमी, पढ़ाई में मन नहीं लगना, सब कुछ आते हुए भी परीक्षा स्थल पर भूल जाना या फिर भरपूर मेहनत के उपरांत भी यथेष्ट फल की प्राप्ति न हो पाना, यह सारी स्थितियाँ यदि आपके बच्चे में भी नजर आती हैं तो घबराए नहीं, शीघ्र ही मंगवाए गुरुदेव द्वारा विशेष रूप से अभिमंत्रित संपूर्ण विद्या प्रदायक किट, जिसमें आप पाएँगे विद्यादायक सरस्वती यंत्र, अभिमंत्रित सरस्वती रुद्राक्ष, विद्या प्रदायक पोटली, सरस्वती उपासना पुस्तक। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।
Zero two nine one five one nine double zero double zero nine eight two nine zero two double six two five nine three one four seven two eight one six five.
Delhi six five four two zero six eight five, Mumbai nine three two four two seven two four four six, Nagpur nine three seven one zero seven three four eight seven.